हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं baking और केक के decoration से रिलेटेड कुछ यूज़फुल और Amazing Tips जो कि आपकी baking और decoration को काफ़ी हद तक बहुत अच्छा और इजी बनाएंगे। तो चलिए आज के ये टिप्स हम देखते हैं और इससे आप पूरा पूरा फ़ायदा उठा सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला टिप है एग से रिलेटेड, क्योंकि ज़्यादातर हम लोग अंडे फ्रिज में उठाकर रखते हैं और कभी-कभी अंडे फ्रिज से निकालना भूल जाते हैं कि वो रूम टेम्परेचर पर आ जाएं। तो ठंडे अंडों को आप फ्रिज से निकाल कर गर्म पानी में डाल दीजिए कुछ मिनट के लिए। दो से तीन मिनट में ये एकदम नॉर्मल टेम्परेचर पर आ जाएंगे। तो चलिए देखते हैं दूसरा टिप। जब आप केक बनाने चलें और मैदा मेज़र करें तो यहाँ पर 100 ग्राम मैदे में से हम थ्री टेबल स्पून मैदा निकाल लेंगे और इसकी जगह पर three tablespoon cornflour add करेंगे। इससे कॉर्नफ्लावर जब हम ऐड करेंगे तो केक हमारा काफ़ी अच्छा और टेस्टी बनेगा। तो ये टिप ज़रूर आजमाइए और जितने स्पून आप मैदा निकालें उतने स्पून कॉर्नफ्लावर ऐड कर दीजिए। चलिए नेक्स्ट टिप देखते हैं। जब हम केक डेकोरेट करते हैं, अक्सर गर्मी में क्रीम पतली हो जाती है। ऐसा हो जाए तो आप इसको कुछ देर फ्रिज में रखने के बाद में कुछ देर ब्लेंड कर लीजिए, एकदम अच्छे पीक्स इसमें आ जाएंगे, एकदम इस तरह से। तो चलिए नेक्स्ट टिप देखते हैं। केक के decoration के वक्त कभी-कभी हमारा पाइपिंग बैग इस तरह से फट जाता है, तो परेशान ना हो। इसके लिए आप दूसरा पाइपिंग बैग लीजिए और वही वाला नोज़ल आप दूसरे पाइपिंग बैग में फ़िट कर दीजिए और इसको किसी गहरी चीज़, ग्लास या कप में रख दीजिए और वापस से जो पाइपिंग बैग फट गया है उसका सारी क्रीम निकाल कर आप दूसरे पाइपिंग बैग में इस तरह से ट्रांसफ़र कर लीजिए और आपका दूसरा पाइपिंग बैग इस तरह से एकदम रेडी हो जाएगा। तो बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ईज़िली आप इस तरह से इसको तैयार कर सकते हैं। तो ये हमारा पाइपिंग बैग तैयार हो गया। तो चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट टिप। यह है क्रीम से रिलेटेड। अक्सर क्रीम एकदम ड्राई हो जाती है और इसकी शाइन चली जाती है। उस पर कुछ ड्रॉप्स पानी के डालकर कुछ सेकंड बीट कर लीजिए, वापस से ये शाइन करने लगेगी एकदम इस तरह से। तो चलिए देख, देखते हैं नेक्स्ट टिप। अगर आप चॉकलेट केक बनाने जा रहे हैं, उसमें कोको पाउडर डालने के बाद थोड़ी सी आप कॉफ़ी पाउडर डालिए, केक बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा।
केक बनाते वक्त आप उसके बैटर में लास्ट में थोड़ा सा गर्म दूध या गर्म पानी ऐड कर दीजिए। इससे केक बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनता है और काफ़ी टेस्टी भी बनता है। तो ये वाला टिप ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत काम आएगा। नेक्स्ट टिप है, पाइपिंग बैग तैयार करते पर जब आप क्रीम डालने जाएं तो किसी गहरी चीज़ को ले लें, कोई मग, कप या फिर ग्लास वगैरह, और उसके अंदर पाइपिंग बैग को रखकर आराम से उसमें आप क्रीम ऐड कर सकते हैं। उससे पाइपिंग बैग सनता भी नहीं है और दोनों हाथ आपके फ्री रहते हैं और बहुत आसानी से आप उसके अंदर क्रीम को डाल सकते हैं और पाइपिंग बैग तैयार कर सकते हैं। तो ये वाला टिप भी बहुत ज़्यादा यूज़फुल है, केक बनाते पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए नेक्स्ट टिप देखते हैं। जब हम केक बनाते हैं तो अक्सर केक के ऊपर की एक पतली लेयर हम निकालते हैं केक को लेवल देने के लिए। तो ये ऊपर की, सबसे ऊपर की जो लेयर होती है इसको मैश कर लीजिए, चाहे आप चॉकलेट केक बनाएं या फिर नॉर्मल वनीला। वनीला केक को आप चाहें तो कलर भी दे सकते हैं, इसमें कोई कलर नहीं आएगा, लेकिन केक के decoration में ये बहुत काम आता है। हमने आपके साथ एक वीडियो भी इसका शेयर किया है। नेक्स्ट टिप है जो कि आपकी cake decoration को काफ़ी इजी बनाता है। जैसे आप एक ही क्रीम से कई डिज़ाइनिंग देना चाहते हैं तो आपको अलग-अलग पाइपिंग बैग के अंदर अलग-अलग नोज़ल लगाने की ज़रूरत नहीं है। एक ही कलर का ही आप पाइपिंग बैग तैयार कर लीजिए, लेकिन उसमें आप कपलर का यूज़ कीजिए। उससे ये इज़ी रहेगा कि जब आप नोज़ल चेंज करें तो ऊपर से कपलर को खोलकर आप नोज़ल हटा दें और जो नोज़ल लगाना चाहते हैं उस नोज़ल को फिट करें और वापस से कपलर को टाइट कर दें। तो एक ही क्रीम से आप कई डिज़ाइनिंग बना सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर हम पिंक कलर का यूज़ कर रहे हैं, पहले हम इस तरह के रोज़ तैयार कर रहे हैं एक नोज़ल की हेल्प से, और वापस इसी पाइपिंग बैग पे हम दूसरा डिज़ाइन देंगे। इसके लिए हम कपलर को खोलेंगे और नोज़ल को चेंज कर देंगे, वापस से कपलर को फिट करेंगे और दूसरे डिज़ाइन के यहाँ पर रोज़ बनाएंगे। तो बहुत ही इजी रहता है कि आप एक ही पाइपिंग बैग से अलग-अलग डिज़ाइनिंग दे सकते हैं बिना पाइपिंग बैग का यूज़ किए।
बहुत ही अच्छा टिप है और बहुत काम आता है। जो लोग केक वगैरह बनाते रहते हैं उनके लिए ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट टिप देखते हैं। जब हम व्हिपिंग क्रीम यूज़ करते हैं तो अक्सर वो बचती ही है क्योंकि एक बार में पूरी यूज़ नहीं होती है। तो वापस से आप इसको किस तरह से रखेंगे ये सही रहे, इसके लिए आप इसको अच्छे से चिपका दें और ऊपर से अच्छी तरह से ड्राई कर दें, साफ़ कर दें। इस तरह से चिपकाने के बाद में इसके ऊपर एक रबर बैंड टाइट करके चढ़ा दें और वापस से इसको आप फ्रीज़र में रख दें तो ये ख़राब नहीं होगी। तो चलिए नेक्स्ट टिप देखते हैं। यहाँ पर हम व्हिपिंग क्रीम बना रहे हैं। तो व्हिप्ड क्रीम हमारी किस तरह की हो पता चले कि इसमें शार्प पीक्स आ चुके हैं। तो शार्प पीक्स आप देख सकते हैं, वैसे तो अंदाज़ होता है, लेकिन यहाँ पर बहुत अच्छा टिप है कि आप बोल को उल्टा कर लीजिए। उल्टा करने से क्रीम नीचे नहीं गिरेगी, ये इसकी एक बहुत अच्छी पहचान है। ये नेक्स्ट टिप देखते हैं। टिप है, आप व्हिप्ड क्रीम तैयार करके एक दिन पहले फ्रिज में रख सकते हैं केक के decoration के लिए। इसको तैयार करके आप क्लिंग फिल्म से अच्छे से रैप कर दीजिए, उठाकर फ्रिज में रख दीजिए और जब आप केक डेकोरेट आपको अपनी क्रीम बनी हुई मिल जाएगी। तो चलिए नेक्स्ट टिप देखते हैं जो कि स्क्रैपर से रिलेटेड है। अगर आपके पास स्क्रैपर नहीं है तो इस तरह के जो कपड़ों पर टैग लगे हुए आते हैं या और कुछ मोटे थिक कागज़ आते हैं चीज़ों के साथ में, उसका आप यूज़ स्क्रैपर की जगह कर सकते हैं। आप चाहें तो किसी पुराने एटीएम कार्ड या बच्चों के खेलने वाले जो कार्ड्स आते हैं उनका भी यूज़ कर सकते हैं और अपने केक को फाइनल फिनिशिंग दे सकते हैं बहुत ही इजी तरह से, जैसे कि हम आपको करके दिखा रहे हैं। चलिए नेक्स्ट टिप देखते हैं। यहाँ पर हम आपको दिखा रहे हैं, अगर आपके पास स्प्रे बॉटल नहीं है तो इस तरह की छोटी बॉटल्स जो आती हैं अक्सर कोल्ड ड्रिंक वगैरह की, वो आप ले सकते हैं। धो लीजिए अच्छे से और उसके जो ढक्कन होता है उसको इस तरह से गर्म सुई की हेल्प से थोड़े मोटे-मोटे होल बना लीजिए, जिससे कि अच्छे से आपका केक सोक कर सकें आप। तो यहाँ पर इस तरह से जैसे कि हम आपको दिखा रहे हैं, आप केक को बहुत ईज़िली सोक कर सकते हैं। नेक्स्ट टिप है, जब आप कोई भी ड्राई इंग्रेडिएंट्स या फिर बैटर में कोई ड्राई पाउडर डालें, उस वक्त आप जब ब्लेंडर को चलाएं तो डायरेक्ट उसे ऑन ना करें। इस तरह से पहले मिक्स कर लें जिससे कि छींटे उड़े नहीं।
मिक्स कर लेने के बाद में आप ब्लेंडर को ऑन करें तो छींटे उड़ती नहीं हैं। ये बहुत अच्छा टिप है, नहीं तो आसपास की चीज़ें छींटों से ख़राब हो जाती हैं। तो ये तो थे केक बनाने, उसको डेकोरेट करने से रिलेटेड बहुत सारे टिप्स। आगे भी हम आपके लिए टिप्स लेकर आते रहेंगे। ज़रूर ट्राई कीजिएगा इनको और अपना फीडबैक हमें ज़रूर दीजिएगा। तो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं एक नई टेस्टी और बहुत अमेजिंग सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you and goodbye.